एक लड़की जो देश को रिप्रेजेंट करना चाहती है, ओलंपिक्स में भाग लेना चाहती है, देश के लिए गोल्ड मेडल लाना चाहती है, मगर किस्मत को कुछ और मंजूर होता है। अब वो लड़की सिल्वर स्क्रीन पे आ रही है, एक्टिंग करेगी, अपने एक्टिंग के जलवे दिखाएगी, मगर साथ ही साथ वो अपने martial arts के भी जलवे पर्दे पे दिखाएगी। Ram Gopal Varma की एक फिल्म आ रही है, Ladki- Enter The Girl Dragon, ये फिल्म का टाइटल है और आज उसी की एक्ट्रेस के साथ आज हम बात करेंगे जो हमारे बीच आज मौजूद हैं। नाम है उनका
Pooja Bhalekar.
Pooja Bhalekar. आज हम बात करेंगे Pooja Bhalekar से। Welcome Pooja.
Thank you so much for having me.
ये हमारा ऑन कैमरे वाला welcome है, उसके पीछे हमारे बीच बहुत सारी बातें हो चुकी हैं। तो पूजा, शुरू से शुरू करते हैं। आप की ये डेब्यू फिल्म है और बहुत बड़े डायरेक्टर के साथ आपको काम करने का मौका मिला है। आपकी शुरुआत कैसे हुई? कुछ शुरुआती बारे में बताइए, कहाँ से पढ़ाई की आपने, आप कहाँ की हैं?
बेसिकली मैं पुणे से हूँ और मेरी पढ़ाई कॉलेज और स्कूल भी पुणे से ही हुआ था। टाइकोंडो ज्वाइन करने से पहले मैंने योगा सीखना शुरू किया एंड uh, मे, मेरा जो स्कूल का ग्राउंड है वहाँ पे मैंने कुछ बच्चों को वाइट यूनिफॉर्म पहन के कुछ कुछ इंटरेस्टिंग मूव्स करते हुए देखा। तो मैं गई और उनसे पूछा कि सर ये आप क्या सिखा रहे हो? तो उन्होंने कहा ये सेल्फ डिफेंस का क्लास है और martial arts का नाम है टाइकोंडो। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा। मैं गई घर और अपने मॉम डैड को बताया कि ये कुछ ऐसा है जो मैं करना चाह रही हूँ, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो काफ़ी सपोर्ट किया उन्होंने एंड धीरे धीरे मैंने छोटे लेवल से शुरुआत की, डिस्ट्रिक्ट स्टेट लेवल से काफ़ी मेडल्स जीते और इंडिया को भी रिप्रेजेंट किया है एशियन गेम्स में और भी इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन्स में मैंने इंडिया को रिप्रेजेंट किया है। और दो दो हज़ार चौदह में महाराष्ट्र गवर्नमेंट गवर्नमेंट से मुझे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है, जिसे शिव छत्रपति पुरस्कार कहते हैं। तो वो अवार्ड जीतने के बाद मेरे पापा चाहते थे कि मैं को मैं कोई ऑफिसर बन जाऊँ, पुलिस ऑफिसर, इंस्पेक्टर या कोई सरकारी नौकरी करूँ, लेकिन शायद भगवान को कुछ और ही मंजूर था। ऐसे ही एक दिन सर के ऑफिस से, Ram Gopal Varma सर के ऑफिस से मुझे कॉल आया कि वो एक लड़की की तलाश में है जो martial arts कर सकती है। तब मुझे आइडिया नहीं था कि ये फिल्म ब्रूसली के ऊपर बनाई जा रही है। तो मैं गई अपने पापा के साथ, मुंबई में मिली सर से और एक छोटा सा डेमो दिया उनको, तो काफ़ी पसंद आया उनको एंड उन्होंने कहा जो मेरी तलाश थी इस फिल्म की एक्ट्रेस के लिए वो तुम पे आकर रुकती है। तो वो वो एक मोमेंट बहुत स्पेशल था मेरे लिए। वहाँ से लेके आ, आज तक काफ़ी चेंजेस हुए हैं मेरे में। मैं एक टॉमबॉय किस्म की लड़की थी तो मुझे थोड़ा मेकओवर करना पड़ा अपने आप को प्रेजेंट करने के लिए स्क्रीन पे। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग जर्नी रही है पुणे से मुंबई तक की एंड then अब चाइना पहुँच गई है हमारी फ़िल्म। पंद्रह जुलाई को रिलीज़ हो रही है और चालीस हज़ार स्क्रीन्स पे वहाँ पे दिखाई जाएगी चाइना में।
ओके, तो पूजा, आपने बताया कि आपके पापा चाहते थे, पेरेंट्स चाहते थे कि आप सरकारी नौकरी ज्वाइन करें, आप क्या करना चाहती थी? आपका शुरू से एक्टिंग में इंटरेस्ट था या आप स्पोर्ट्स में ही आगे बढ़ना चाहती थी?
स्पोर्ट्स में ही आगे बढ़ना चाहती थी मैं। मेरा कभी भी मन नहीं था कि मैं अपनी पूरी लाइफ एक डेस्क डेस्क पे बैठ के एक कंप्यूटर के सामने बिताऊं। तो कुछ इंटरेस्टिंग करना चाहती थी अपनी लाइफ में। मैं चाहती थी लोग मुझे पहचाने कि Pooja Bhalekar नाम की भी कोई लड़की एग्जिस्ट करती है इस दुनिया में। तो वो कहीं ना कहीं बैक ऑफ द माइंड था, बट उसको कैसे अचीव करूँगी वो पता नहीं था मुझे। तो पहले से ही थोड़ा एम्बिशियस रही हूँ और हमारी uh, मतलब हम थ्री सिस्टर्स हैं घर में, तो हमारी अपब्रिंगिंग भी वैसे ही रही है कि हमेशा सिखाया गया है अपने अपने करियर को, करियर पे फोकस करो, अपने पैशन को फॉलो करो। तो वो कहीं ना कहीं था। और जैसे हर लड़की में, हर लड़के में वो अंदर एक एक सपना होता है कि काश मैं हीरोइन बनूं, काश मैं हीरो बनूं, तो वो कहीं ना कहीं था मुझमें। और सर की फ़िल्में बचपन से देखती आ रही हूँ, जैसे याई रे जो सॉन्ग था रंगीला फ़िल्म से, तो उस पर मैं परफॉर्म करा करती थी अपने स्कूल में। तो मेरे लिए काफ़ी एक्साइटिंग रहा है उनकी फ़िल्में देखने के बाद उनके साथ एक्चुअल में काम करना, जैसे लेजेंडरी फ़िल्म डायरेक्टर है सर, तो सबका ड्रीम होता है। वैसे मेरा भी ड्रीम था कि मैं नो कभी पर्दे पर आऊँ, हीरोइन बनूँ, और वो अभी सच होते हुए दिख रहा है मुझे। जी।
आ, ए, क्या ऐसा है ये, मतलब मैं जानना चाहती हूँ कि जो लोग पुणे या मुंबई के आसपास रहते हैं उन्हें ज़्यादा, मतलब ये ज़्यादा सुविधा मिलती है कि वो ऑडिशंस दे सकें, उन्हें रोल जल्दी मिलते हैं, क्या ऐसा है?
ऐसा कुछ भी नहीं है। काफ़ी सारे लोग हैं मुंबई में जो दिल्ली से आते हैं, पंजाब से आते हैं, मतलब all over India they travel. But मुझे ऐसा लगता है एक आसानी ये हो जाती है कि जो मुंबई में शिफ्ट नहीं होना चाहते वो may be they up down करते होंगे, ट्रेन से ट्रैवल करते होंगे। बट ज़्यादातर मैंने ऐसे देखा है कि काफ़ी लोग वहाँ पे शिफ्ट हो जाते हैं क्योंकि कभी भी ऑडिशन का कॉल आ जाता है।
हाँ, क्योंकि जो मुंबई से बाहर रहते हैं या दूर रहते हैं उन्हें ज़्यादातर टाइम पता ही नहीं चल पाता कि किसी चीज़ का ऑडिशन हो रहा है।
जी जी। एंड
तो इसका फ़ायदा मिलता है क्या वहाँ रहने वालों को?
जो अगर आप शिफ्ट हो शिफ्ट हो गए हो अपना शहर छोड़ के मुंबई आप अगर रह रहे हो तो ज़्यादा आसानी होती है एक्टर्स को, क्योंकि कभी भी आ, मतलब अचानक कोई इंपॉर्टेंट ऑडिशन आ गई, कोई इंपॉर्टेंट मीटिंग आ गई, तो फिर वो मिस हो जाएगी, तो वो अपॉर्चुनिटी मिस होने का काफ़ी डर रहता है। तो इट्स बेटर कि अगर आप शिफ्ट हो जाओ मुंबई में, अगर आप आ, वहीं पे हो तो आसानी होती है।
तो आपको ये रोल कैसे मिला? मतलब कहीं किसी ने बताया या कहीं आप आपके जानने में कैसे आया कि सर ऐसा कुछ ढूंढ रहे हैं?
सर को जैसे सर ने उनका एक्सपीरियंस बताया कि काफ़ी मतलब आई थिंक एक साल तक वो एक लड़की की तलाश में थे, एक मार्शल आर्टिस्ट को ढूंढ रहे थे और काफ़ी जो martial arts के क्लासेस होते हैं उनको उन्होंने बताया कि कोई अगर आपके पास ऐसी कोई पर्सन है जो कर सकती है तो आई थिंक उनको मिला नहीं था तो एक साल तक he was searching for a girl. तो एक दिन वो किसी को बता रहे थे अपने ऑफिस में कि uh, यार ऐसे ऐसे है, मैं एक फ़िल्म बनाना चाह रहा हूँ, लेकिन वो एक परफेक्ट लड़की नहीं मिल रही है इस फिल्म के लिए। तो किसी ने सुना उनको ये बात कहते हुए और जो जो पर्सन थे उन्होंने कहीं मुझे शायद फाइट करते हुए देखा था या कहीं परफॉर्म करते हुए देखा था, तो वो उनके जहन में रह गया था कि यार एक एक लड़की है Pooja Bhalekar, she is from Pune and वो अच्छा परफॉर्म करती है। तो उन्होंने जाके सर को बताया एंड I am here.
क्या फ़िल्म का बेसिक प्लॉट क्या है? क्या है film, what is all about?
तो बेसिकली ये फिल्म uh, एक फ़ैन गर्ल के ऊपर बनाई है जो ऑब्सेस्ड है ब्रूस ली से, उसके martial arts स्किल्स से और उसका जो वे ऑफ थिंकिंग है, जो बहुत सारे कोट्स हम लोग पढ़ते हैं।
मैं गलत नहीं हूँ तो शायद सेवेंटीज़ में ब्रूस ली की एक फ़िल्म आई थी enter the dragon.
Enter the dragon, yes.
Okay,
तो उसी से इंस्पायर होके, uh, क्योंकि ये ये स्टोरी देखी जाए तो ये बेसिकली आरजीवी सर की स्टोरी है, Ram Gopal Varma सर की, क्योंकि वो उन्होंने जब वो फिल्म देखी first time Enter the Dragon, तो वो उसके फ़ैन बन गए थे ब्रूस ली के। तो फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग, जब वो डायरेक्टर बने भी नहीं थे, तब से वो ये फिल्म बनाना चाहते थे। तो मेरा जो कैरेक्टर है इस फिल्म में, वो मुझे लगता है कि वो सर का कैरेक्टर है, उनका जो ऑब्सेशन है उनका ब्रूस ली को लेके, आई थिंक वो मैं प्ले कर रही हूँ एंड फिल्म में वो देख, देखने को मिलेगा। एंड uh, जो ये लड़की है फिल्म में पूजा, उसका नाम भी पूजा है एक्चुअली, तो वो ब्रूस ली से इंस्पायर्ड है और अपने लाइफ में जो भी डिसीजंस लेती है वो ये सोच के लेती है कि मेरी जगह अगर ब्रूस ली होते तो वो कैसे वो डिसीजन लेते हैं, और उन्हीं डिसीजंस की वजह से उसके लाइफ में जो अप्स एंड डाउन्स आते हैं वो स्टोरी में देखने को मिलेगा। और एंड में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ऐसा ऐसा ट्विस्ट है, क्योंकि ये लव स्टोरी है और ये एक्शन भी, एक्शन फिल्म भी है, तो एक लव ट्रायंगल देखने को मिलेगा मेरे बीच में, मेरे लव इंटरेस्ट के बीच में और ब्रूस ली के बीच में। तो मुझे दोनों में से किसी एक को सिलेक्ट करना पड़ेगा, तो वो काफ़ी इंटरेस्टिंग रह, रहेगा देखने के लिए।
नाइस. अब हम यहाँ आपको ज़्यादा स्पॉइलर नहीं दे पाएंगे, इसलिए नहीं बताएंगे, आपको थिएटर्स में जाके फिल्म देखनी होगी।
जी।
एक गाना है इस फिल्म में, बड़ा फेमस गाना हो रहा है, वो खूब चल भी रहा है, पॉपुलर है, सुनिधि चौहान ने गाया है। आप उसमें martial arts कर रही हैं और martial arts के साथ वो बहुत बोल्ड तरीके से पिक्चराइजेशन किया है उसका पूरा, तो वो मतलब वो सहज था आपके लिए या आप थोड़ी नर्वस थी उसको करते हुए, वो क्या था वो पूरा बताइए।
यस यस, बहुत ही इजी रहा। I mean mentally I would like to say, physically तो uh, मैं पहले से ही martial arts करती रही, तो वो वो स्टंट्स करने में, वो डांस करने में मुझे uh, काफ़ी आसानी हुई एंड uh, काफ़ी कंफर्टेबल थी मैं। I am very comfortable in my own skin, whether I am wearing a bikini और uh, जो जिम वेयर आप देख रहे हो हटसाला में। तो काफ़ी मेहनत की है इस बॉडी को अचीव करने के लिए, इस फिगर को अचीव करने के लिए, और बहुत प्राउड फील करती हूँ जिस तरीके से मैंने you know वो फ्लॉन्ट की है बॉडी को अपने, तो I am really happy.
घर वालों का कुछ रिएक्शन आया? क्योंकि जनरली ऐसा होता है कि हम मिडिल क्लास लोगों में ऐसा होता है कि हम ऐसे कुछ बोल्ड्स पहन ले, बोल्ड कपड़े पहन लेते हैं तो हमारे घर वाले गुस्सा होते हैं कि क्या कर रही हो ऐसा। आपके साथ कुछ ऐसा हुआ? आपने बताया आपकी तीन बहनें हैं, आपको मिला के तीन बहनें हैं आप लोग।
जी। जी, I am the youngest one.
हाँ, Okay, तो घर वालों का क्या रिएक्शन था?
I think they they are very you know proud of me whatever I am doing. तो ऐसा कोई बाउंडेशन uh, नहीं था मेरे ऊपर। जैसे मैंने कहा कि हम तीनों भी बहनों की अपब्रिंगिंग बहुत ही uh, अच्छी की गई है। जो ओपन माइंडेडनेस जो होता है, एक एनवायरनमेंट जो होता है हर फैमिली में, वो कहीं ना कहीं था। तो वो वो प्रेशर नहीं था मेरे ऊपर अपनी फैमिली की तरफ से। और सोसाइटी uh, क्या सोचती है वो भी एक प्रेशर होता है किसी लड़की के ऊपर, वो भी नहीं था। मैं बहुत ही अच्छे माइंडसेट में थी जब भी मैं परफॉर्म कर रही थी और काफ़ी खुश थी क्योंकि जैसे मैं देखती हूँ अभी काफ़ी सारे martial artist, male martial artist है जो अपनी बॉडी फ्लॉन्ट करते हैं, एंड जब भी कोई लड़की ऐसा करती है तो हम उसे बोल्ड कहते हैं और या फिर you know eyebrows raise किए जाते हैं सोसाइटी में। तो I think मैं चाह मैं चाहती थी, मेरे बैक ऑफ द माइंड ये चल रहा था कि ये कहीं ना कहीं you know change होना चाहिए। देखते हैं एक लड़की करती है तो कैसे you know क्या रिएक्शंस आते हैं, तो वो वो एक्साइटमेंट कहीं ना कहीं था मेरा। एंड uh, काफ़ी फन रहा है। मैं अपने पर्सनल लाइफ में भी मेरा जो मन करता है वो मैं पहनती हूँ और uh, कभी केयर नहीं किया है कि लोग क्या कहेंगे, तो वही एटीट्यूड मेरा आपको इस फिल्म में देखने को मिलेगा। जैसे ही मैं बिकिनी भी पहन रही हूँ वैसे साड़ी भी पहना हुआ है, तो काफ़ी फन रहा परफॉर्म करने में।
साड़ी में भी आप स्टंट कर रही हैं, वो साड़ी उठा के आपने लात मारी, वो हमने देखा।
यस एब्सोल्युटली। जी।
बेहतरीन स्टंट कर रही हैं, आपको वो गाना ज़रूर देखना चाहिए। Ram Gopal Varma के बारे में, वो बहुत अच्छे डायरेक्टर हैं, उन्होंने बहुत मतलब कल्ट फिल्में बनाई हैं जिन्हें कहा जाए। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं सोशल मीडिया पे जो उनके सोच, पर्सनल सोच से आ, उनके विचार नहीं मिलते तो और वो बहुत कुछ कह जाते हैं, तो लोग उनको मूडी बुलाते हैं, सनकी बुलाते हैं। आपका उनके साथ एक्सपीरियंस कैसा रहा? मतलब वो स्ट्रिक्ट हैं सेट पे या प्यार से सीन समझाते हैं, क्या होता है सेट पे, क्या हुआ आपके साथ, आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा?
सेट पे तो बहुत ही बहुत ही फन एक्सपीरियंस रहा सर के साथ, क्योंकि हम हम इक्वल क्या कहते हैं, एक इंटरेस्ट प्ले कर रहे हैं, क्योंकि वो भी एक्शन के और ब्रूस ली के फ़ैन हैं, मैं भी ब्रूस ली की फ़ैन हूँ, तो कहीं ना कहीं वो एक कॉमन टॉपिक होता था हमेशा हमें डिस्कस करने के लिए। एंड काफ़ी फ़न रहा जिस तरीके से सर अपने एक्टर्स को ट्रीट करते हैं सेट पे, वो बहुत ही अच्छा अच्छा माहौल बन जाता है, बहुत ही फ्रेंडली माहौल बन जाता है। तो जो भी लोग कहते हैं कि ही इज़ वेरी स्ट्रिक्ट और सनकी, जैसे आपने कहा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और सोशल मीडिया पे जो भी सर कहते हैं, he is very intelligent person, you know, और he he knows whatever happening, he is very aware of the scenario that are going in India, be it a political scenario और anything happening in the industry. तो वो अपनी मन की बात कहते हैं। अब, अब जो कहते हैं सच कड़वा होता है वैसे ही जब कोई आपको कोई आ, कोई ऐसे बातें कह रहा है तो बुरी लगती तो है ही। बट uh, मुझे नहीं लगता कि उनका कोई इंटेंशन उसके पीछे होता है किसी को हर्ट करने का या किसी से पंगा लेने का। एंड आई थिंक ट्विटर और इंस्टाग्राम ऐसी चीज़ें हैं कि लोग वहाँ आते हैं अपने मन और अपने थॉट्स शेयर करते हैं। तो I think that's what he is doing that
Okay okay. आपको Ram Gopal Varma की कौन सी फ़िल्म पसंद है? आपकी फेवरेट जो उन्होंने बनाई हुआ।
<laughs> मुझे रंगीला और सत्या बहुत अच्छी लगती है। Apart from these two films Sarkar is one of his you know films ji.
बहुत बहुत बढ़िया फ़िल्म है। आपके आने वाले प्लान्स क्या हैं? अब हम कुछ जानना चाहते हैं।
<laughs> प्लान तो कुछ भी नहीं है। एक एक बात मैंने सीखी अपने जर्नी में जब uh, कभी सोचा नहीं था कि आऊँगी इस uh, इस क्षेत्र में तो एकदम ही चेंज हुआ है एंड नो वन नोज़ कि फ्यूचर में क्या होने वाला है। तो मैं बस फोकस कर रही हूँ अभी जो भी हो रहा है मेरे साथ, जो भी अच्छी अच्छी चीज़ें हो रही है तो मैं बस चाहती हूँ कि मैं उसको एंजॉय करूँ ये जो प्रोसेस है। एंड अगर लोगों को मेरा काम अच्छा लगेगा और मुझे वो कास्ट करना चाहेंगे अपने फ़िल्म में तो आ, आ, मतलब मैं चाहती हूँ कुछ अच्छा हो इससे इसके आगे क्योंकि काफ़ी हार्डवर्क रहा है यहाँ तक पहुँचने के लिए। तो थोड़ा बहुत कहीं आसानी हो जाए इससे आगे एंड और अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स करने को मिले और एक्शन फिल्म्स करूँ मैं एंड लोगों को पसंद आऊँ बस अभी तो फ़िलहाल इसी पे।
तो कोई प्रोजेक्ट पाइपलाइन में नहीं है फ़िलहाल?
We are definitely doing Ladki two and उसके अलावा भी uh, कुछ चीज़ें हैं बट अभी वो थोड़ा वर्क इन प्रोग्रेस वाला जो होता है ना उस इसमें है। जी।
ओके ऑन दैट नोट हमने आपको बता दिया कि लड़की तो आई रही है, लड़की टू पर भी काम चल रहा है। आपको कैसा लगा ये एपिसोड हमारी पूरी बातचीत हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैं हूँ मेघना, देखते रहिए Lallantop Cinema. शुक्रिया।